Hello friends, welcome back to our YouTube channel दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगी कि सपने में चुहे का काटना कैसा होता है सपने में चुहे का काटने के जो मतलब होते हों मैं आपको astrologically और psychological दोनों रूप से बताऊंगा पहले हम बात कर लेते हैं psychologically यानि मनोविज्यान के माध्यम से सपने में चुहे का काटना कैसा होता है सपने में चुहे का काटना अगर आप देखते हैं तो मनोविज्यान के माध्यम से इस सपने का संकेतिये निकलता है कि कोई चीज आप से दूर जा रही है ये किसी object यानि वस्तु के रूप में हो सकती है किसी इंसान के रूप में हो सकती है, friend के रूप में हो सकते हैं, किसी भी अवस्ता में कोई चीज हो सकती है, जो आप से दूर जा रही है, उस वक्त psychologically आपको इस तरह का सपना दिख सकता है, psychologically इस अपने का महत्तु ये भी होता है, कि आप किसी चीज से बहुत पड़ेशान है, मतलब कि ये चीज किसी भी रूप में हो सकती है, कि कोई आप सको छोड़ के जा रहा है, इसलिए आप पड़ेशान है, या किसी और रिजन से पड़ेशान है, अपने job से related या अपने study से related किसी प्रिकार की पड़ेशानी आपके दिमाग पे रहती है तब आपको इस तरह का dream दिखता है सपने में अगर आप चुहे का काटना देखते हैं तो इसका जो astrological meaning होता है यानि कि सपनशास्त के माध्यम से धर्मसास्त के माध्यम से जो इस सपने का आर्थ होता है वो मैं अगर आपको बताओं तो सपनशास्त के माध्यम से एक असुप सपना होता है सपने में चुहे का और खुसी आपके life में सीधा सधा life आपका चल रहा है सही life चल रहा है तो उसमें कुछ दिक्कतें आ सकती है यह सपना इश और संकेत करता है सपने में अगर आप चुहे का काटना देखते हैं तो astrologically इसकार्थ यह भी होता है कि आने वाले समय में आपके कारी छेतर से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है कारी छेतर से जुड़ी हुई यानि कि अगर आप study करते हैं तो आपका कारी छेतर पढ़ाय लिखा है अगर आप job करते हैं तो वह आपका कारी छेतर है उससे related जो कुछ कठिनाई आपके जीवन में आ सकती है एवं किसी प्रिकार के असुप समाचार के प्राप्ती भी आपको हो सकती है अगर आप इस तरह का सपना देखते हैं तो उमिद करता हूँ वीडियो आपके लिए informative राव वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्स्राइब करें